एक बार अपनी सच्ची श्रद्धा के साथ जै श्री राम, जै बागिश्वर धाम जरूर बोले दोस्तों, शंक का क्या विशेश महत्व है? कैसे शंक का प्रयोग करके माता लक्ष्मी को लोग प्रसन्न कर लेते हैं? आज के वीडियो में ये सब जानकरी हम आपको देंगे, तो आज का ये वीडियो आप पूरा ध्यान से और मन से देखेगा और पूरे मन से सुनिएगा, ताकि आपको हर चीज सपष्ट होती जाए, पूरे विश्वात के साथ आप इस काम को कीजेगा, आतका हर बिगड़ा काम बनने लगेगा, हर रूठा हुआ इंसान मान जाएगा, व्यापार, नौकरी, संतान, हर तरह की समस्याओं का अंत हो जाएगा, ध्यान से सुनिएगा, हमारे हिंदू संस्कृती में शंक का कितना महत्व है, ये तो हम सभी जानते हैं, ऐसी कोई भी धार्मिक अनुष्ठान, पूजा पाट, त्योहार, बिना शंक की पूजा किये नहीं होता है, बिना शंक की द्वनी किये, पूरा हो ही नहीं सकता, चाहे आप किसी भी प्रकार की पूजा पाट करें, चाहे किसी भी प्रदेश में आप रहते हों, किसी भी राज्य में, किसी भी शहर, गाउं कहीं भी आप रहते हैं शंक का उतना ही महत्व है आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों से भी अगर शंक का महत्व पूछेंगे तो वे भी आपको बताएंगे कि पूजा पाठ में इसका कितना महत्व है क्योंकि शंक है ही ऐसी चीज बहुत ज्यादा उपयोगी चीज है भगवान विश्नु के हाथों में हमेशा शंक मौजूद रहता है और ये शंक विश्नु जी को बहुत ही ज्यादा पसंद भी है इसलिए शंक की घर में मौजूदगी भगवान विश्नु को खुश कर देता ह और जहां विश्णु जी हो महा माल लक्ष्मी ना रहे ऐसा कैसे हो सकता है इसलिए शंक के महत्व को हलके में आप बिल्कुल भी नहीं ले कहा जाता है कि जब समुंद्र मन्थन चल रहा था तब 14 रत्नों की प्राप्ती हुई थी जिसमें से शंक भी एक रत्न था सुख संबृध्धी घर में बढ़ाने के लिए एक शंक अपने घर में आप अवश्य रखिए अब आपको शंक के अलग-अलग महत्व बता देती हूँ और एक विशेश उपाय भी मैं आप सभी को बताऊंगी जिसे अगर आप धन के अभाव में जूज रहे हैं तो ऐसे में आप इस उपाय को जरूर करें आप इस समस्या से हमेशा हमेशा के लिए मुक्त हो जाएंगे तो ये समझ लीजे आपको करना क्या है कैसे करना है किस दिन करना है ध्यान से सुनें आप गुरुवार के दिन सुबह में नहा धोकर एक मुठी चावल ले ले जिहां दोस्तों गुरुवार के दिन आप सुबह में जितना जल्दी हो सके प्रातः काल में आप उठ जाएं सुर्योदय के समय उठेंगे तो भी ठीक है और अगर आप आठ बजे के समय तक भी इस काम को करते हैं तो भी ये आपको उतना ही फल देगा तो आपको गुरुवार के दिन सुबह में नहा धोकर एक मुठी चावल ले लेना है साथी में आपको लाल कपड़ा लेना है ये दोनों सामान लेकर आप अपने घर के पूजा स्थल पर आ जाएं अब आपको एक लूटा जल लेकर शंक को अच्छे से धो लेना है और इस जल को आप किसी बरतन में संभाल कर रख दें वीडियो में आगे हम आपको बताएंगे कि इस जल का आपको क्या करना है तो शंक को धोने के बाद थोड़े से चावल आपको शंक में भर लेना है और विष्णु जी के सामने आपको इस मंत्र का जाप करना है सिर्फ एक बार आप इस मंत्र का जाप जरूर कीजेगा और मंत्र क्या है ध्यान से सुन ले या फिर कहीं पर लिख ले या फिर आप इस वीडियो को सेव करके भी रख सकते हैं ध्यान से सुनिएगा ओम नमो नारायन नमह ओम नमो भगवते वासु देवाय नमह एक बार फिर से सुनते हैं ओम नमो नारायनाय नमह ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमह इस मंत्र का जाप एक बार ही आपको करना है इसके बाद चावल के साथ ही शंक को आप लाल कपड़े में लपेट ले और विश्णो जी से अपनी मनो कामना आपके मन में जो भी पर आप किसी से प्रेम करते हैं लेकिन वो नहीं मान पा रहे हैं तो ऐसे में भी आप इस उपाय को कर सकते हैं किसी प्रकार की परेशानी है उसमें आप इस उपाय को कर सकते हैं यह इतना पावर्फुल उपाय है कि आप सोच भी नहीं सकते एक बार कर लीजे ना एक बार कर में शंक है तो आपको करना क्या है विश्णु जी से अपनी मनों कामना आपको अपने मन में बार-बार मांगनी है और अब आप इस शंक को जिसकी आप पूजा कर रहे हैं अपने लाल कपड़े में लपेटा है उसे अपने घर के तिजोरी घर में रख दे उस जगह पर रखते जहां आप अपना पैसा रुपिया रखते हैं गुरुवार के दिन आपको करना होगा और अगले साथ दिन तक जी हां दोस्तों ध्यान से सुनें अगले साथ दिन तक आपको वहीं पर इसे रखे देना है और साथ दिन बाद यानि की अगला जो गुरुवार आएंगे साथ गुरुवार आएगा साथ दिन के बाद तब आपको शंक वहां से उठा लेना है और लाल कपड़े में उस चावल को जो आपने शंक में डाला था उसे लपेट कर विश्णु जी के फोटो के पास में आपको रख देना है इस साथ दिन के बीच में आपको स्वतर ही महसूस होन लगी है और साथवा दिन आते आते तो आपकी समस्या का पूर्ण रूप से निदान हो चुका होगा और आगे चलकर धीरे धीरे वो समस्या आपसे पूरी तरह से अलग हो चुकी होगी आप से पीछा छूट चुका होगा अगर आपके उपर कर्ज भी चल रहा है बहुत ज् बच पाता है आपको कर्ज लेना पड़ता है और फिर जब आपकी तन्खवा या सेलरी आती है वो कर्ज को भरने में ही आपकी तन्खवा पूरी खत्म हो जाती है और फिर से आपको कर्ज लेना पड़ता है तो ऐसे में भी हर श्रद्धालू को यह उपाए अवश्य करके पाया था आप उस जल को लेकर अपने घर के सभी पूणमें चिड़काव कर दें और साथी साथ आप अपने घर के मुख्य द्वार पर भी उस जल को अवश्य चिड़क दें ऐसा करने से घर में लक्षमी का वास होता है और साथ ही साथ घर में सभी नकारात्मक शक्तियां जो हैं वो बाहर निकल जाती है शंक इतना पवित्र और शक्तिशाली होता है इसका उपाय आपको कम से कम अपने जीवन में एक बार तो अवशे करना चाहिए और अपने परिजनों के साथ परिवार के हर छोटे बड़े सदसे के साथ आपको इस वीडियो को शेयर जरूर करना चाहिए ताकि हर सनातनी तक सनातन धर्म के इतने प्राचीन ज्यान के भंडार को आप विस्तारण करने में एक माध्यम बन सकें हर किसी को ये ज्यान अवश्य होना चाहिए घर के बड़े छोटों से जब बोलते हैं कि आप इस काम को करें तो वे लॉजिक मांगते हैं ऐसे में आप सभी के पास कोई जवाब नहीं होता क्योंकि आपके पूरवज ने वो काम किया है आप कर रहें इसलिए आप चाहते हैं कि आपकी आने वाली पीड़ी भी उस काम को करते रहें लेकिन अगर आप उन्हें सही चीज बताएंगे सही वजह बताएंगे तो बेशक वे सभी इस काम को अवश्य करेंगे इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करें अगर मेरा वीडियो पसंद आया मेरा मार्क दर्शन पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल पर हनुमान सीताराम राधेशाम